Good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं सब Dr. Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite Let's Crack NEET UG, your one stop solution for NEET. जल्दी जल्दी जुड़ जाइए इस चैनल से। आ, session हम लोग बस स्टार्ट करने ही वाले हैं। चार पाँच तीन चार दिन का बीच में गैप रहा है। Actually I was suffering from Covid and was not in a position to take classes, तो तीन चार दिन के गैप के बाद आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास। तो जल्दी जल्दी आ जाइए आप सारे के सारे लोग, हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, एक तो ये टेलीग्राम चैनल सारे के सारे बच्चे ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहीं पर सारे के सारे लिंक्स आपसे शेयर किए जाते हैं, सारी जानकारी शेयर की जाती है और कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है उसको भी हम लोग यहीं पर शेयर करते हैं। नेक्स्ट, हाँ पूरा ही पढ़ा रहे हैं बेटा। प्लस और Iconic, they are wonderfully crafted products, इनको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं बहुत रीजनेबल सब्सक्रिप्शन फ़ी में। प्लस को आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको live classes, weekly test, structured courses और अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। और अगर आप आइकनिक को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको personal guidance, study planner, test analysis, expert guideline और साथ ही साथ प्रिंटेड स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल करवाया जाएगा। कॉस्टिंग बहुत रीजनेबल है। एक साल के लिए प्लस सब्सक्राइब करते हैं तो two thousand eight hundred and eighty eight rupees per month और एक साल के लिए आइकनिक सब्सक्राइब करते हैं तो four thousand eight hundred and seventy five rupees per month के चार्जेस आपको देने होंगे। कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस आपको चाहिए तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, that is eight one double zero eight double six triple six. इसके अलावा कुछ और जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो ये कि एक तो ये फोर्टी परसेंट ऑफ का आज आपका आखिरी दिन है, क्योंकि नाइनटीन्थ फेब तक इसको एक्सटेंड किया गया था और आज जो है आखिरी दिन है इसका, जिसमें आप ये फोर्टी परसेंट और थर्टी सिक्स परसेंट ऑफ ले सकते हैं थ्री मंथ और सिक्स मंथ के सब्सक्रिप्शन पर। दूसरा, कुछ बैचेज अभी फरवरी नाइनटीन से रैंकर बैच और उड़ान बैच स्टार्ट हो रहा है और अनअकैडमी लाइट सब्सक्रिप्शन जो है ये आप सब बच्चे ले सकते हैं इस कोड का इस्तेमाल करके, that is B देव, जिसमें टेन थाउजेंड से ऊपर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे। और किसी भी तरह का आपको असिस्टेंस चाहिए कि neet ug के प्रिपरेशन में हमें क्या-क्या करना चाहिए, कौन सा कोर्स ऑप्ट करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए, कैसे तैयारी करनी चाहिए, तो you just have to give a call on eight five eight five eight five eight five eight five, इस नंबर पर कॉल कीजिए, आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। और प्रोडिजी का अब आखिरी सेगमेंट आ गया है ये ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ फेब्रुअरी को, उसमें भी इनवाइट कोड आपको बी देव इस्तेमाल करना है। अ, दस बजे ये टेस्ट है, इसमें ज़रूर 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 अपीयर होइए। और अब कम्युनिटी का फीचर आपके लर्निंग एप्लीकेशन पर अवेलेबल हो गया है, जहां आप अपने, अ, फेवरेट एजुकेटर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, फीडबैक ले सकते हैं, ठीक है, आप कंटिन्यूअसली पोल्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है।
और Ask-a-doubt feature अब आपको पता ही है, तीन डाउट एक साथ आप पूछ सकते हैं, तीनों के वीडियो सॉल्यूशंस आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। और ये Ask-a-doubt feature पहले केवल एप्लीकेशन पर था, अब आपकी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। और 20 फरवरी को NEET UG mega combat organise होने वाला है सुबह 11 बजे। वही हमारा NEET UG mega combat हर बार की तरह 45 मिनट का टेस्ट होगा, जिसमें 28 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, 5 करोड़ रुपए का प्राइज पूल है। और अगर अच्छी रैंक लेकर के आप सेलेक्ट होंगे इसमें तो डेफिनेटली आपको बहुत सारा स्कॉलरशिप और प्राइजेस तो अपनी जगह पर हैं ही, और करंट स्टेटस भी अपना पता चलता है। दूसरा one to one live mentorship program जो है ये भी हम लोगों ने अब स्टार्ट कर दिया है। इसमें आप वन टू वन सीधे कांटेक्ट कर सकते हैं अपने मेंटर से, एजुकेटर से, अपना स्लॉट पहले बुक कर सकते हैं, अपने डाउट डिस्कस कर सकते हैं, पर्सनल गाइडेंस कोई चाहिए वो आप ले सकते हैं, ठीक है। और अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज में ये सारे के सारे session आप अरेंज कर सकते हैं। तो ये कुछ ज़रूरी बातें हो गई। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं बेटा, let us start. क्योंकि बीच में काफ़ी सारा गैप आ गया था, इस वजह से बहुत सारे बच्चे जो हैं अभी उनको पता भी नहीं है कि session स्टार्ट हो चुका है, बट let us start. हम लोग मेंडेलियन जेनेटिक्स पढ़ रहे थे। मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें एक बार रिवाइज करवा देता हूँ, रिकैप दे देता हूँ थोड़ा सा कि क्या-क्या हमने पढ़ लिया था। तो मेंडेलियन जेनेटिक्स में याद कीजिए <coughs> हमने इनिशियल चीज़ें सारी की सारी, जीन क्या है, फैक्टर क्या है, जीनोटाइप क्या है, फिनोटाइप क्या है, जेनेटिक्स किसे कहते हैं, Inheritance किसे कहते हैं, वेरिएशन किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़ी। फिर उसके बाद हमने मेंडल के बारे में पढ़ा कि मेंडल ने कब ये एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे, लगभग आज से 170 साल पहले। मटर के पौधे पर, पी प्लांट पर ये एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए गए थे और पी प्लांट के जो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स थे उनके बारे में हमने डिस्कशन किया था कि कौन-कौन से कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स इसके अंदर थे। इसके बाद जो मोनो हाइब्रिड क्रॉस मेंडल ने करवाए उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया कि किसी एक कैरेक्टर को लेकर के कोई क्रॉस करवाया जाता है तो उसको मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। क्रॉसिंग का जो टेक्निक था वो भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। याद कीजिए कि दो पौधे हमने लिए, उनमें से एक पौधा जो है उसका एंथर रिमूव कर दिया जाता है जिसको इमस्कुलेशन कहते हैं, और दूसरे पौधे से पॉलन ग्रेन्स कलेक्ट करके उस पर पोर डाउन किए जाते हैं, जिससे कि सेल्फ फर्टिलाइजेशन को अवॉइड किया जा सके। पहला filial generation, second filial generation, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी। उसके बाद आखिरी जो पॉइंट हमने डिस्कस किया था that was back cross and test cross. तो यहाँ तक किसी बच्चे को अगर कोई परेशानी हो तो वो मुझसे पूछ सकता है, वरना फिर हम आगे मूव करेंगे। Up to this point okay, सारी चीज़ें क्लियर हैं बेटा? So what is back cross? Back cross is the crossing of hybrid with any of its parent. Hybrid किसी भी पेरेंट से क्रॉस करवा दो, that is known as back cross. Just a minute.
मैं एग्जांपल के लिए बताता हूं आपको। जैसे मान लीजिए कि ये आपका हाइब्रिड है, ये दोनों हाइब्रिड हैं। Now if this hybrid, this is also hybrid, if this hybrid is crossed with any of the parent, then it is known as back cross, and if this hybrid is crossed with homozygous recessive parent, then it is known as test cross. सीधी सी बात है, अगर हमारा बैक क्रॉस होगा और टेस्ट क्रॉस होगा तो ये केवल इस बात का पता करने के लिए ये क्रॉस किए जाते हैं कि हमें ये पता चले कि ये जो हमारा हाइब्रिड है ये प्योर लाइन है या होमोजाइगस या हेटेरोजाइगस में से कौन सी कंडीशन में, क्योंकि दिखाई तो ये दोनों ही टॉल देंगे। कैपिटल टी स्मॉल टी का फिनोटिपिक एक्सप्रेशन क्या है, लंबे दिखाई देंगे दोनों पौधे, लेकिन हमें ये पता नहीं है कि ये पौधा लंबा है तो इसमें genotypic combination capital T capital T है या कैपिटल टी स्मॉल टी। तो जब हम टेस्ट क्रॉस कंडक्ट करेंगे तो रेशियो क्या आएगा हमारा, वन is to one. अगर ये रेशियो आता है इसका मतलब हमारा पेरेंट कैसा था, हाइब्रिड। और अगर सारे के सारे टॉल डेवलप होते हैं इसका मतलब हमारा पेरेंट कैसा था, होमोजाइगस डोमिनेंट। समझ में आ गई बात बेटा, क्लैरिटी है सबको? The monohybrid test cross ratio is one is to one. ये बात आप सारे बच्चों को क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बताइए, प्लीज रिस्पॉन्ड फास्ट। बोलो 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 जल्दी से, जल्दी से जवाब दीजिए, फिर उसके बाद हम आगे का पोर्शन चालू करते हैं। अब मेंडल के लॉज पर आ जाएं हम। मेंडल के सीधे सीधे तीन लॉ हैं। एक है लॉ ऑफ डोमिनेंस, एक है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, एक है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। सुनिए, लॉ ऑफ डोमिनेंस बहुत आसान है, आप जानते हैं। एक तो मेंडल ने जीन्स को क्या कहा, फैक्टर। उस वक्त जीन टर्म तो ओरिजिनेट ही नहीं हुआ था, किसी को क्रोमोसोम के बारे में भी पता नहीं था। तो मेंडल ने एक हाइपोथेटिकल टर्म डिराइव किया कि साहब किसी करेक्टर को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ले जाने के लिए जो यूनिट रिस्पॉन्सिबल होता है, that unit is known as factor. एक बात तो मेंडल ने ये कही। दूसरा मेंडल ने ये कहा कि characters are controlled by discrete units which are known as factors, जिनको आज हम कहते हैं जीन्स।
दूसरी इंपॉर्टेंट बात मेंडल ने ये कही कि ये फैक्टर हमेशा पेयर्स में होते हैं, they are always present in pairs, और डिसिमिलर पेयर ऑफ फैक्टर अगर होगा तो एक फैक्टर दूसरे फैक्टर को डोमिनेट करेगा। भाई दो फैक्टर हैं, वही dominant gene, recessive gene, heterozygous condition में एक जीन जो है वो दूसरे को सप्रेस कर देगा, केवल अपने आप को एग्जिबिट करेगा। So that is law of dominance. बड़ा आसान सा नियम है, इसमें कोई ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट बात इसके अंदर केवल ये है कि इस, इस, अ, लॉ को मोनोहाइब्रिड क्रॉस के बेस पर हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये बात ध्यान से सुनिएगा। पहले जो दो लॉ हैं, that is law of dominance and the law of segregation, इनको बहुत आसानी से एक्सप्लेन किया जा सकता है on the basis of monohybrid cross. उसके बाद के जो लॉ हैं उनको एक्सप्लेन करने के लिए हमें क्या चाहिए, dihybrid cross, that is law of independent assortment, जिसको कि मैं आगे आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं अभी। तो that is law of dominance. अब ये दूसरा लॉ आ गया है आपका, that is known as law of segregation. इसको मैं सही कर दूं जरा, ये लिखा नहीं गया है। ये दूसरा लॉ है जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। अब लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या कहता है? फैक्टर्स हमेशा पेयर में होते हैं, ये तो मेंडल ने बता दिया। दूसरी बात क्या कही कि जब गैमीट बनेंगे तो फैक्टर्स एक दूसरे से सेग्रीगेट हो जाते हैं और एक गैमीट इनमें से एक ही फैक्टर को रिसीव करेगा। वही सिंपल टेक्निक जो कि हम मियोसिस के दौरान डिस्कस करते हैं। मियोसिस के दौरान क्या होता है, डिप्लॉइड सेल हमारा हैप्लॉइड सेल में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि हैप्लॉइड डॉटर सेल में सिंगल सेट आता है। डिप्लॉइड जो है वो अंडरगोज मियोटिक प्रोसेस और meiosis and then single set of chromosomes is distributed in both the daughter cells. आ गई बात समझ में? Homozygous parent produces similar gamete और हेटेरोजाइगस पेरेंट जो होंगे वो डिफरेंट टाइप के गैमीट्स बनाएंगे, सिंपल सी बात है। तो इस सेकंड लॉ में भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, that is law of segregation. पहला लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, आसान है दोनों। और इन दोनों को समझाने के लिए मोनोहाइब्रिड जो क्रॉस है that is more than sufficient. Monohybrid cross के बेस पर इसको प्रॉपरली एक्सप्लेन किया जा सकता है। जस्ट अ मिनट बेटा, अब यहां तक की बातें क्लियर हुई आप लोगों को या नहीं, बोलिए जरा जल्दी से, क्योंकि तीसरा जो लॉ है that is very important.
जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ये जो लॉ होगा तीसरा हमारा, इसके लिए हमें चाहिए डाई हाइब्रिड क्रॉस। बिना डाई हाइब्रिड क्रॉस के हम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो आगे चलते हैं। ये तो मैंने बता ही दिया आपको that homozygous parent will produce similar gamete and heterozygous parent produces two different kind of gametes, each having one allele with equal proportion. Now we come to dihybrid cross. अब ये डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या चीज है, जिसमें आपने दो कैरेक्टर्स ले लिए एक साथ। अभी तक हमने एक ही लिया था, जैसे मान लीजिए लेंथ एक कैरेक्टर लिया था, और अगर लेंथ का कैरेक्टर लेंगे तो फिर, अ, क्या पोजीशन आ जाएगी हमारे पास में, केवल और केवल एक कैरेक्टर है और एक कैरेक्टर को लेकर हमने क्रॉस करवाया, दैट इज मोनोहाइब्रिड। अब हमने मान लीजिए लेंथ भी ले लिया और फ्लावर का कलर भी ले लिया, दो कैरेक्टर एक साथ पिक कर लिए। इन दोनों कैरेक्टर्स को जब एक साथ क्रॉस करवाएंगे then it will be known as dihybrid cross. अब जरा ध्यान से सुनिए, it is a cross between two parents differing in two pair of contrasting characters. For example, cross between pea plant with round shaped and yellow coloured seed, गोल और येलो कलर के सीड, और दूसरा रिंकल्ड और ग्रीन कलर के सीड। दो, दो कैरेक्टर्स आ गए हैं। अब इन दोनों कैरेक्टर्स को लेकर के हमें क्रॉस कंडक्ट करना है, जिसे हम कहते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो चलिए डाई हाइब्रिड क्रॉस एक हम, अ, इसका वो बनाते हैं और एक्सप्लेन करने की इसको कोशिश करते हैं। यहां तक क्लैरिटी है सबको बेटा? एक बार जल्दी से जवाब दो, सभी बच्चे जल्दी से रिस्पॉन्ड करेंगे। यहां तक कोई परेशानी तो नहीं है किसी को? तो अब हमने क्या किया, what we did, capital R capital R capital Y capital Y, यानी कि राउंड और yellow, crossed with, have a look, crossed with small R small R small Y small Y. ये हमारे क्या हैं, round and yellow crossed with wrinkled and green. ठीक है साहब, राउंड येलो को रिंकल्ड ग्रीन के साथ हमने क्रॉस करवाया। अब इनिशियली क्या होगा, इसमें एक ही तरह का गैमीट बनेगा, आप अच्छी तरह से जानते हैं, only one type of gamete, और यहां भी एक ही तरह का गैमीट बनेगा, that is small R small Y. बोलो यस और नो। ये गैमीट्स बन गए, only one type of gamete is produced. ये लिखे देता हूं मैं, दोनों ही पेरेंट केवल एक ही तरह का गैमीट प्रोड्यूस कर पाएंगे। अब जब इनका क्रॉस होगा तो इनकी क्रॉसिंग से हमारे साथ में जो फर्स्ट फीलियल जनरेशन आएगा यानी F one, that will be capital R small R capital Y small Y. बोलिए जरा, यहां तक की बात क्लियर हुई कि नहीं? सारे के सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे एक बार। ये आ गया हमारा एफ वन जनरेशन। और ये सारे के सारे प्लांट हमारे कैसे होंगे? Round and yellow, they all will be round and yellow. बेटा यहां तक क्लियर है मामला? दो कैरेक्टर्स एक साथ हमने पिक किए हैं और दोनों कैरेक्टर्स में एफ वन जनरेशन के अंदर सारे के सारे राउंड और येलो आए। डन। अब हम अगली जनरेशन की तरफ मूव करते हैं, नेक्स्ट जनरेशन। और नेक्स्ट जनरेशन जब हम बनाएंगे तो क्या होगा, अब दोनों तरफ हमारे पास सेम पेरेंट हैं, देखिएगा, capital R small R capital Y small Y, capital R small R capital Y small Y. अब गैमीट फॉर्मेशन देखिएगा जरा, दोनों से ही चार चार तरह के गैमीट्स यहां पर डेवलप हो सकते हैं। पहले केवल दो तरह के गैमीट बन रहे थे, अब चार तरह के गैमीट बन जाएंगे। कौन कौन से चार तरह के गैमीट बनेंगे देखिएगा जरा ध्यान से सारे बच्चे। इस केस में capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y, चार तरह के गैमीट बने। इसी तरीके से चार तरीके के गैमीट आपके यहां बनेंगे, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y, चार तरीके के गैमीट बन गए। ये देखिए, ये इसके चार तरह के गैमीट हो गए और ये इसके चार तरह के गैमीट हो गए। अब ये जो गैमीट हमने यहां पर बनाए, ये जो गैमीट हमने यहां पर बनाए, अब इनका हमें क्रॉस करवाना है। तो अब हम करेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस। इसके लिए हम एक जो पुनेट स्क्वायर मेथड जो हम लोगों ने पहले डिस्कस किया हुआ है उसको एक बार बना लेते हैं, फिर उसके बाद में फिनोटिपिक रेशियो भी ऑब्जर्व करेंगे, जीनोटिपिक रेशियो भी ऑब्जर्व करेंगे, और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम ये ऑब्जर्व करेंगे कि तीसरा जो लॉ है जिसे हम कहते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, इस बात का मीनिंग क्या है और इसके लिए हमें डाई हाइब्रिड क्रॉस क्यों चाहिए, बिना डाई हाइब्रिड क्रॉस के इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का लॉ क्यों नहीं एग्जिबिट किया जा सकता। चलिए तो अब एक यहाँ चेकर बोर्ड बना लेते हैं हम, जस्ट अ मिनट। ये देखिए, ये लीजिए, ये हमारी टेबल बनके तैयार हो गई। अब हम क्रॉस करवा लेते हैं जल्दी से। देखिए ज़रा, हमारे पास चार तरह के गैमीट बने थे, तो सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। एक गैमीट था ये कैपिटल आर कैपिटल वाई, एक था कैपिटल आर स्मॉल वाई, एक था स्मॉल आर कैपिटल वाई, एक था स्मॉल आर स्मॉल वाई। और दूसरा जो पेरेंट था उससे भी चार ही तरह के गैमीट हमारे पास बनके तैयार हुए थे, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y and small R small Y. ठीक है, अब इनके क्रॉस करवाते जाते हैं और इनके रिजल्ट्स हम लोग ऑब्जर्व करते जाते हैं जल्दी जल्दी। So let us have a look. देखो, capital R capital R capital Y capital Y, ठीक है, capital R capital R capital Y small Y, capital R small R capital Y small Y, sorry, and then capital R small R capital Y small Y. यहाँ पर भी आपका capital R capital R capital Y small Y, capital R small R capital Y capital Y, then capital R small R capital Y small Y, capital R small R capital Y small Y, capital R small R, capital Y small Y. अब ये जो प्लांट्स मैंने लिखे सारे के सारे एक ही कलर से मेंशन किए हैं, देखिए ये सब के सब, इन सब का फिनोटिपिक एक्सप्रेशन एक जैसा होगा, यानी सारे राउंड भी होंगे और साथ ही साथ येलो भी होंगे। अब जरा दूसरे नंबर पर देखिए, दूसरे नंबर पर आ जाते हैं ये capital R capital R small Y small Y, capital R small R small Y small Y, capital R small R small Y small Y. इन तीनों का एक जैसा फिनोटिपिक एक्सप्रेशन होगा, अलग कलर से मेंशन कर दिया है मैंने। अब आगे चलिए जरा और इनका फिनोटिपिक एक्सप्रेशन देखिए, small R small R capital Y capital Y, small R small R capital Y small Y, small R small R capital Y small Y, इन तीनों का एक जैसा होगा। और आखिरी जो फिनोटिपिक एक्सप्रेशन है हमारे पास में वो ये है, that is capital R capital R small Y small Y. Done. ये आपका डाई हाइब्रिड क्रॉस हो गया और डाई हाइब्रिड क्रॉस में आपके सामने रिजल्ट्स आ गए। इन रिजल्ट्स को जब आप लोग ध्यान से देखेंगे तो फिनोटिपिक रेशियो आपको क्या दिखाई देगा बेटा यहाँ, the phenotypic ratio is 9, देखो 9 round and yellow, then 1 2 and 3 round and green, then 1 2 3 wrinkled and yellow and 1, uh, sorry wrinkled and green and 1 wrinkled and yellow. तो फिनोटिपिक एक्सप्रेशन या फिनोटिपिक रेशियो इस पूरे के पूरे डाई हाइब्रिड क्रॉस का हमारे सामने क्या आ गया, nine is to three is to three is to one. अच्छा, अगर इसका जीनोटिपिक रेशियो देखेंगे तो अब जीनोटिपिक देखो 1 2 2, एक एक को ऑब्जर्व करते चले जाओ तो जीनोटाइप आपके सामने अलग, जैसे हमने मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या पढ़ा था, three is to one is the phenotypic ratio, और जीनोटिपिक रेशियो क्या था, one is to two is to one. यहां पर भी वही चीज होगी, यहां पर भी वही ऑब्जर्वेशंस आएंगे। तो एक बार जरा जल्दी से देखेंगे इसको और समझने की कोशिश करेंगे। देखिए ये जो एक्सपेरिमेंट मैंने अभी आपको करवाया, homozygous round yellow, heterozygous wrinkled green, इनको क्रॉस करवाया, ये चार तरीके के गैमीट्स बने और ये हमारे सामने रिजल्ट्स आ गए। जो मैंने पीछे टेबल बनाया था वही रिजल्ट्स आपको इस टेबल में भी दिखाई दे रहे हैं, डिस्प्ले हो रहे हैं। Round yellow, round yellow, round yellow, ये सारे राउंड येलो हैं।
आपको दिख रहे हैं ये राउंड ग्रीन है, ये राउंड ग्रीन है, ये राउंड ग्रीन है, ये रिंकल्ड येलो है तीनों और ये रिंकल्ड ग्रीन है। तो फिनोटिपिक रेशियो हमारे सामने आ गया एक करेक्टर के लिए थ्री इज टू वन, किसी भी एक करेक्टर के लिए। और जब दो करेक्टर्स के लिए जाएंगे तो that will be nine is to three is to three is to one. So that is di hybrid phenotypic ratio nine three three one. लेकिन अगर आप जीनोटाइप पर जाएंगे तो अब देखिए जरा जीनोटिपिक रेशियो की तरफ जाइए, that is one is to two is to one is to two is to four, two is to one is to two is to one. देखो जरा one is to two is to two, one is to two is to four, then two one two one. तो ये जीनोटिपिक और फिनोटिपिक एक्सप्रेशन क्लियर हो गए आप लोगों को? बोलो बेटा एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड करेंगे सारे के सारे बच्चे, whether this is completely clear to all of you और नॉट. बोलिए, क्लैरिटी है सबको? प्रॉपरली समझ में आ गया अच्छे से? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट चीजों की तरफ मूव करते हैं कि डाई हाइब्रिड क्रॉस से इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का लॉ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का मतलब क्या है। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का मतलब ये है कि जब शुरुआत में हमारे सामने प्लांट्स थे, जो हमारे दो पेरेंटल प्लांट हमने लिए थे, वो कौन से लिए थे? ये वाले प्लांट्स लिए थे हमने, यानी कि capital R was associated with capital Y और small R was associated with small Y. किसी भी गैमीट में जब गैमीट बने तो कॉम्बिनेशन ये आया ना, डोमिनेंट जीन दूसरे डोमिनेंट से एसोसिएटेड था और इधर वाला रिसेसिव दूसरे से एसोसिएटेड था। हमारे एफ वन जनरेशन में प्लांट सारे बन गए ये वाले, capital R capital R capital Y small Y. अब दूसरी जनरेशन के अंदर नेक्स्ट जनरेशन जब स्टार्ट होगी तो अगली जनरेशन में ऐसा नहीं होगा कि कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ ही रहे। ध्यान से सुनिए, दिस कैपिटल आर नाउ, अब चार तरीके के गैमीट्स कौन से बने देखना जरा, capital R capital Y capital R small Y small R capital Y small R small Y. यानी कि अब अगली जनरेशन में ये कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ ही रहे ये जरूरी नहीं है, it may assort with small Y. इसी तरीके से ये जो स्मॉल आर है it may associate with capital Y और it may associate with small Y. यानी कि सारे के सारे फैक्टर्स जो हैं इनका असॉर्टमेंट एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं होता, दे असॉर्ट इंडिपेंडेंटली। और इसी वजह से चार अलग-अलग तरह के गैमीट्स अगली जनरेशन में बनके तैयार होते हैं। तो this is the third law, that is law of independent assortment. और इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण सबसे इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को याद रखनी है वो ये कि इस लॉ को हम डाई हाइब्रिड क्रॉस के बिना एक्सप्लेन नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की बात है, मतलब एक फैक्टर दूसरे से इंडिपेंडेंट है, तो दो फैक्टर तो चाहिए ना आपको। You need at least two character to explain this particular law. तो ये तीन लॉ हो गए आपके मेंडेलियन जेनेटिक्स के। अभी एक बार सारे बच्चे जवाब देंगे कि ये बात आपको समझ में आ गई है कि नहीं। लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है आउट ऑफ दीज थ्री लॉज, जिस पर अक्सर सवाल पूछे जाते हैं। नाउ प्लीज रिस्पॉन्ड, असॉर्टमेंट और combination of one factor is independent of the other factor. And to explain law of independent assortment, we essentially need dihybrid cross. उसके बिना लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को एस्टेब्लिश नहीं किया जा सकता। बोलो बेटा जल्दी से, सारे बच्चे जवाब देंगे, सभी बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। उसके बाद मैं आगे चलता हूं क्योंकि अगले चार पांच टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं। प्लियोट्रॉपी क्या होता है, कोडोमिनेंस क्या होता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या होता है, है ना। ये पांच छह टर्म्स हैं जिनको लेकर आपको अक्सर कंफ्यूजन होता रहता है, तो इनको अभी डिटेल में मैं डिस्कस करने वाला हूं। अभी मुझे जवाब दीजिए एक बार सारे बच्चे। When more than one pair of characters are involved in a cross, factor pair independently segregate from other pair of the segregate from other pair of the characters. That is law of independent assortment. Clarity? चलिए साहब, अब हम दूसरे पर चलते हैं। और जो सेकंड कंपोनेंट आता है इसका मेंडेलियन इनहेरिटेंस का, उसमें ये छह चीजें आती हैं। अभी एक बार आप सारे बच्चे इन छहों टर्म्स की तरफ नजर डालिए और थोड़ा सा रिकॉल करने की कोशिश कीजिए कि आपको इनमें से क्या-क्या चीजें याद आ रही। Incomplete dominance, codominance, multiple allelism, polygenic inheritance और प्लियोट्रॉपी, ये छह टर्म्स हैं। इनमें से एक दो के बारे में आपको हो सकता है पता भी हो, ऐसा नहीं है कि पता नहीं होगा, लेकिन फिर भी स्टेट ऑफ कंफ्यूजन कुछ ना कुछ रहता होगा कि शायद इसके अंदर ये होता है, इसमें ये होता है, या कई बार दो चीजें मिक्सअप हो जाती होंगी। बोलिए जरा, किस किस बच्चे को जानकारी है इनके बारे में? Please respond fast. सबसे पहले हम बात करेंगे, देखो मेंडल के तीनों लॉज पढ़ लिए हैं आपने, law of dominance, law of segregation, law of independent assortment. अब इन छह टर्म्स के बारे में बहुत थॉरली आपको पता होना चाहिए। जेनेटिक्स का जो ये चैप्टर है, इसमें जो फंडामेंटल्स हैं अगर वो पकड़ में आ गए, ग्रेस्प में आ गए, तो आप कोई भी क्वेश्चन कभी गलत नहीं करेंगे, ये तय मान करके चले। क्योंकि ये सारा का सारा, अ, यूं मान लीजिए कि एक तरीके का, अ, अ, एक्सप्लेनेटरी और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज़ें हैं इसके अंदर। जैसे फार्मूला ड्रिवन चीज़ें होती हैं वैसे, जैसे फिजिक्स है तो आपको फिजिक्स में कोई पर्टिकुलर कंसेप्ट अगर अच्छे से आता है तो उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आप सही कर देंगे। The similar is the case with genetics.
तो सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। एक बार मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का सीधा सा मतलब क्या है? आपने डोमिनेंस पढ़ लिया। डोमिनेंस क्या बताया था मैंने आपको? डोमिनेंस का डेफिनेशन क्या था कि हेटेरोजाइगस कंडीशन में जो करेक्टर अपने आप को एग्जिबिट करता हो, एक्सप्रेस करता हो, दैट इज डोमिनेंट कैरेक्टर। यही बताया था, क्योंकि हमारे पास तीन कॉम्बिनेशन होते हैं, होमोजाइगस डोमिनेंट, होमोजाइगस रिसेसिव और हेटेरोजाइगस। अब हेटेरोजाइगस कंडीशन में जो करेक्टर अपने आप को एक्सप्रेस कर दे that is known to be और said to be dominant character, सीधी सी बात है। लेकिन कई बार ऐसा होता है, many a time it happens, कि दोनों जीन्स ही अपना इफेक्ट एग्जिबिट नहीं कर पाते या दोनों ही अपना इफेक्ट इनकम्प्लीटली एग्जिबिट कर पाते हैं। This case is known as incomplete dominance. आपको यहां एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है, स्नैपड्रैगन। इसमें आप देखिए एफ वन जनरेशन में हम पढ़ते आ रहे हैं कि टॉल और ड्वार्फ का क्रॉस कराया तो सारे प्लांट टॉल होंगे। अगर ये सारे टॉल ना हो, आ रही है बात समझ में, मतलब डोमिनेंट कैरेक्टर एग्जिबिट ना करे, then it would be a case of incomplete dominance. इसका सबसे अच्छा एग्जांपल देखिए, it is an inheritance in which heterozygous offspring shows intermediate character between the two parental character. तो हमने स्नैपड्रैगन का क्रॉस करवाया तो स्नैपड्रैगन या मिराबिलिस जलापा जो प्लांट है उसमें रेड और व्हाइट फ्लावर्स, तो रेड आपका डोमिनेंट कलर है, व्हाइट आपका रेसेसिव कलर है, और इन दोनों प्लांट्स को हमने क्रॉस करवाया। लॉजिकली क्या होना चाहिए था, सिंगल ट्रेट को लेकर के मोनो हाइब्रिड क्रॉस करवा रहे हैं तो एफ वन जनरेशन में रेशियो आना चाहिए था, या रेशियो आना ही नहीं चाहिए था, सारे के सारे रेड कलर्ड होने चाहिए थे। लेकिन एफ वन में क्या हुआ, रेड, पिंक एंड व्हाइट, यानी जो हेटेरोजाइगस कॉम्बिनेशन था उसने न तो रेड कलर एग्जिबिट किया न तो व्हाइट, इनके बीच की कोई चीज एग्जिबिट कर दी, दैट इज पिंक। आ रही है बात समझ में? So snapdragon as well as Mirabilis jalapa, cross between homozygous red and white produces pink flowered plants. आप देखिए जरा, ये रेड है, ये व्हाइट है और ये आपको पिंक कलर के फ्लावर्स इसमें दिखाई दे रहे हैं। तो ये पहली चीज है जिसे हम कहते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। अब इनकम्प्लीट डोमिनेंस में एक खास बात आ गई, क्या? नॉर्मल जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस होता है उसमें एफ टू जनरेशन में, सॉरी एफ वन जनरेशन में सारे के सारे एक ही जैसे होते हैं, लेकिन इस केस में क्या होगा, फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो सेम हो जाएंगे, क्योंकि फिनोटाइप भी तीन तरह के हो गए। जो हेटेरोजाइगस कंडीशन है उसमें पिंक फ्लावर्स आ रहे हैं, so the phenotypic ratio would be one is to two is to one and the genotypic ratio is already one is to two is to one. उसको तो आप चेंज कर ही नहीं सकते जीनोटिपिक रेशियो को, वो तो one is to two is to one रहना ही है। लेकिन इस केस में फिनोटिपिक रेशियो भी आपका one is to two is to one पर आ जाएगा। बोलिए, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में तो कोई दिक्कत नहीं है, ये सबसे आसान है। ये जो पांच छह चीजें हम पढ़ने वाले हैं अभी, उनमें से ईजीएस्ट यही है। तो जरा जल्दी से बताइए एक बार, इनकम्प्लीट डोमिनेंस का मामला क्लियर हो गया सारे के सारे बच्चों को? प्लीज रिस्पॉन्ड, फिर हम आगे चलें। So this is the phenotypic ratio, this is the genotypic ratio. अब आगे चलते हैं। It means that R was not completely dominant over small r. Pea plant also show incomplete dominance. कुछ और ट्रेट्स होते हैं जिनमें मटर के पौधे में भी इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है। अब आते हैं साहब अगला, अगला है कोडोमिनेंस। अब कोडोमिनेंस की कहानी क्या है? इनकम्प्लीट डोमिनेंस का मतलब तो यह है कि कोई भी जीन अपने आप को कंप्लीटली एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा। रेड कलर वाला जीन रेड नहीं दे पा रहा, व्हाइट कलर वाला जीन व्हाइट नहीं दे पा रहा। लेकिन अगर ऐसा होता कि दोनों जीन अपना इंडिपेंडेंट करेक्टर एक साथ एग्जिबिट करते, then it is a case of codominance. Listen carefully, incomplete dominance और कोडोमिनेंस में जो डिफरेंशिएटिंग फीचर है वो यही है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में एग्जैक्ट कैरेक्टर किसी का भी नहीं आएगा, दोनों के बीच की कोई चीज आएगी मिक्स्ड। जबकि कोडोमिनेंस में दोनों अपने प्योरीफाइड फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे, दोनों कैरेक्टर्स एग्जिबिट होंगे। याद रखिए, दो जो जीन है दोनों अपना अपना कैरेक्टर इंडिपेंडेंटली एग्जिबिट करेंगे, then it is a case of codominance. और कोडोमिनेंस का सबसे अच्छा एग्जांपल है हमारा एबीओ ब्लड ग्रुप्स। आप अच्छी तरह से जानते हैं सारे के सारे बच्चे कि ब्लड ग्रुपिंग में हमारे तीन तरह के जीन्स होते हैं, ठीक है ना। There are three different type of genes जिनको आई जीन कहा जाता है, है ना। इनको हम लिख देते हैं, चलिए आई ए जीन, आई बी जीन और आई ओ जीन। ये तीन अलग-अलग तरह के जीन्स होते हैं, ठीक है। अब इस केस में क्या है, ये भी डोमिनेंट है और ये वाला भी डोमिनेंट है और ये वाला रेसेसिव है। अब यहां आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, अमूमन क्या होता है कि किसी जीन के दो ही ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स होते हैं, एक डोमिनेंट फॉर्म होता है, दूसरा रेसेसिव फॉर्म होता है। यही पढ़ते आए हैं साहब हम लोग, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी, जैसे capital R small R, capital Y small Y, यही सब पढ़ते आए हैं। लेकिन कुछ स्पेसिफिक केसेस ऐसे होते हैं बेटा जिसमें एक जीन के दो से ज्यादा ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स भी हो जाते हैं, जैसा कि यहां पर दिख रहा है। अब ये जो है इसमें तीन फॉर्म्स आ गए, तो it is a case of multiple allelism also. Usually allele दो ही होते हैं, यहां एलील कितने दिख रहे हैं आपको? तीन। इनमें से दो डोमिनेंट हैं और एक रेसेसिव।
अब ये जो दोनों आपको दिखाई दे रहे हैं डोमिनेंट, जब ये एक साथ होंगे कॉम्बिनेशन में, यानी जब कॉम्बिनेशन ये होगा आई ए आई बी, तो अब ए वाला ए एंटीजन भी बन जाएगा आरबीसी की सरफेस पर, बी वाला बी एंटीजन भी बन जाएगा, दोनों एक साथ बन जाएंगे। जब कॉम्बिनेशन ये होगा आई ए आई ओ, तब तो केवल ओ एंटीजन आएगा। जब कॉम्बिनेशन होगा आई बी आई ओ तो केवल बी एंटीजन आएगा, क्योंकि एक जीन रिसेसिव आ गया एक डोमिनेंट, तो यहां तो बात खत्म हो गई। लेकिन दोनों डोमिनेंट जीन का कॉम्बिनेशन अगर आ गया, in that case two antigens will appear on the surface of RBC, that is antigen A as well as antigen B, and this will be the case of codominance. बोलिए, बात समझ में आएगी नहीं बेटा अच्छे से? एक बार जल्दी से जवाब दो, respond fast. Incomplete dominance clear हो गया और साथ ही साथ कोडोमिनेंस भी क्लियर हो गया, और साथ ही साथ मल्टीपल एलीलिज्म भी बता दिया है मैंने आपको। एक बार जवाब दो बेटा जल्दी से। सुरुचि, समयदीन, हीरल, प्रिया, विकास, गोविंद, ऋतिक और बाकी सब बच्चे। अच्छा, एक ये है कि मैंने कल भी अनाउंस किया था, आज भी फिर अनाउंस कर रहा हूँ। I have started top 5000 MCQ series via special classes, और इन स्पेशल क्लासेस की टाइमिंग होती है दोपहर 1 बजे और रात को 9 बजे। दोपहर 1 बजे आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे, रात को 9 बजे आपके एमसीक्यू प्रैक्टिस होगा। और ये जो क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे इनमें हम बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं ncert बेस्ड, जिससे आपका पूरा का पूरा सिलेबस भी रिवाइज हो जाए और आप अपना सारा का सारा काम भी कर सकें। तो ये कोडोमिनेंस का केस हो गया। So let me write it down. This gene controls the production of sugar polymer और antigen that protrude plasma membrane from the RBC. आप देखिए जरा एक बार इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। अगर आई ए जीन होगा तो एंटीजन ए बनेगा आरबीसी की सरफेस पर, ये एंटीजन ए दिख रहा है आपको साफ साफ। अगर ये वाला जीन होगा तो आरबीसी की सरफेस पर बी एंटीजन आएगा। अगर दोनों जीन रेसेसिव होंगे तो आरबीसी की सरफेस पर एंटीजन होगा ही नहीं। लेकिन अगर दोनों डोमिनेंट जीन का कॉम्बिनेशन हो गया तो जैसा कि मैंने बताया, ए वाला अपना कैरेक्टर एग्जिबिट करेगा, बी वाला अपना character. So both A and B antigens, they both will be present on the surface of the RBC. RBC की सरफेस पर ये दोनों एक साथ अपीयर हो जाएंगे। चलिए, this is the case of codominance. So gene I has three alleles, that is IA, IB and I. They both produce a slightly different form from the sugar. ठीक है।
अब आपके ब्लड ग्रुप, ये हम ब्लड वेस्कुलर सिस्टम में भी पढ़ते हैं, इनफैक्ट हम टिश्यू वाले चैप्टर में भी इसको पढ़ते हैं, आपको याद होगा। तो ब्लड ग्रुप ए है या बी है या ए बी है या ओ है, चार अलग अलग तरह के ब्लड ग्रुप हो सकते हैं और ये इनके पॉसिबल जीनोटाइप हो सकते हैं। इनके बारे में हम पहले भी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। ब्लड ग्रुप के कौन-कौन से कॉम्बिनेशंस होंगे, कौन-कौन से एंटीजन्स होंगे, प्लाज्मा में एंटीबॉडी कौन सी होगी, एग्लूटिनेशन कब होगा, तो ये ऑलरेडी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। When IA and IB are present together, they both express their own type of sugar. This is due to codominance. ये सिंपल सी बात हो गई। अब आ जाइए इसी से जुड़ा हुआ दूसरा मल्टीपल एलीलिज्म। तो मल्टीपल एलीलिज्म का मतलब क्या हो गया, अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया, वही एग्जांपल यहां पर फिर से आएगा। ब्लड ग्रुप वाला एग्जांपल ही हमें फिर से लेना पड़ेगा। मल्टीपल एलीलिज्म का मतलब when one gene has more than two alternative forms. Usually, in general, only one alternative form of a gene is present. Uh, two alternative forms of a gene are present. One is dominant, another is recessive. अब कुछ स्पेशल केसेस में जब इनके दो से ज्यादा ऑल्टरनेटिव फॉर्म सामने आ जाएंगे, then it is known as multiple allelism. मेरे ख्याल से क्लियर है। More than two alleles govern the same character. For example, ABO blood grouping. Here are three alleles, IA, IB and IO या small i, जो भी आप मेंशन करना चाहें. In an individual, only two alleles are present. Multiple alleles can be found only in a population. अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसको जरा ध्यान से समझिए सारे के सारे बच्चे। अगर आपसे सवाल पूछा जाए, देखिए ध्यान से सुनिएगा सवाल। If a question is asked, multiple allelism is exhibited by, एक ऑप्शन दिया जाए इंडिविजुअल, दूसरा ऑप्शन दिया जाए पॉपुलेशन, तीसरा एग्जांपल दिया जाए बोथ, चौथा दिया जाए नन, तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि एक जीन के अगर दो से ज्यादा ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स हैं तो ऐसा नहीं होगा कि एक ही इंडिविजुअल में वो सारे ऑल्टरनेटिव फॉर्म्स आ जाएंगे। For example, in case of blood grouping, blood grouping में आपके पास में तीन जीन है, आई ए, आई बी और आई यू। लेकिन क्या ऐसा कोई इंडिविजुअल है जिसमें ये तीनों जीन होते हो? ना, इनमें से दो ही मिलेंगे, या तो आई ए आई ओ मिल जाएगा, या आई ए आई ए मिल जाएगा, या आई ए आई बी मिल जाएगा, या आई बी आई ओ मिल जाएगा। कॉम्बिनेशन तो दो का ही बनेगा ना। तो what I mean to say, Multiple allelism is not a character of individual. किसी भी इंडिविजुअल में, किसी भी व्यक्ति में एक करेक्टर के लिए दो से ज्यादा जीन नहीं मिलेंगे। अगर पॉपुलेशन की बात करोगे तो पॉपुलेशन में जीन दो से ज्यादा हो सकते हैं, जैसे किसी का ब्लड ग्रुप ए है, किसी का बी है, किसी का ए बी है, किसी का ओ है। सो मल्टीपल एलीलिज्म, आंसर क्या आएगा बेटा इसमें? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए जरा, जो मैंने ऊपर क्वेश्चन लिखा है, टिक कीजिए जरा, जल्दी से रिस्पॉन्ड कीजिए। What should be the proper answer of this question? Multiple allelism is exhibited by, the answer will be, इस क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन सही होगा बोलो जरा। Population. It has nothing to do with individual. Individual से इसका कोई लेना देना नहीं है। एक इंडिविजुअल में याद रखिए दो ही तरह के जीन होंगे, one is dominant, another is recessive. आगे चलिए, अब आते हैं साहब, अगला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पॉलीजेनिक Inheritance. अब बात को ध्यान से सुनिए। पॉलीजेनिक Inheritance का मतलब नाम से क्या समझ में आ रहा है कि किसी करेक्टर के Inheritance को दो, एक, दो, तीन, चार या इससे भी ज्यादा जीन्स अगर कंट्रोल करते हो, I am repeating, inheritance of a specific gene, uh, character if is controlled or regulated by two or more than two genes, then this condition is known as polygenic inheritance. If the inheritance in which some traits are controlled by several genes, then it is known as polygenic inheritance. जैसे हमारा स्किन कलर है, तो स्किन के कलर के लिए कोई एक सिंगल जीन रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, बहुत सारे जीन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। हमारा हाइट है, हमारा स्किन का कलर है, इनमें मल्टीपल जीन्स इन्वॉल्व होते हैं जिनका कुछ ना कुछ रोल होता है, कुछ परसेंटेज कंट्रीब्यूशन होता है, किसी का रोल ज्यादा होता है, किसी का कम होता है। In a polygenic trait, the phenotypic reflect the contribution of each allele, that is, each allele gradually become additive. जैसे कि ह्यूमन स्किन कलर का एक एग्जांपल ले लें, तो ह्यूमन स्किन कलर के लिए तीन तरीके के जीन्स मान लीजिए रिस्पॉन्सिबल हैं, gene A, B and C. They are responsible for dark skin, और स्मॉल ए, स्मॉल बी और small C for light colour. तो अब इनके जो पॉसिबल कॉम्बिनेशंस होंगे उनमें ग्रेडेशंस चलेंगे। अगर सारे के सारे जीन डोमिनेंट होंगे तो स्किन का कलर होगा डार्क, सारे के सारे रेसेसिव होंगे तो स्किन का कलर होगा लाइट, और इनके बीच के कॉम्बिनेशंस में अलग-अलग तरह के शेड्स डेवलप होंगे। सो डार्केस्ट स्किन कलर यहां से आ जाएगा, लाइटेस्ट स्किन कलर यहां से आ जाएगा, और इनके बीच के अलग-अलग शेड्स डेवलप होते चले जाएंगे। So that is polygenic inheritance. बोलिए जरा, एक बार सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। पॉलीजेनिक Inheritance समझ में आ गया है आप लोगों को या नहीं? तीन बातें पढ़ ली हमने। हमने क्या क्या पढ़ा? मल्टीपल एलीलिज्म पढ़ लिया, कोडोमिनेंस पढ़ लिया, इनकम्प्लीट डोमिनेंस पढ़ लिया, और अब हमने पढ़ लिया पॉलीजेनिक Inheritance. चार, चार टॉपिक, चार डेफिनेशंस जो कि हमें प्रॉपरली अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, वो हमने पढ़ ली। बोलिए जरा यस और नो, जवाब दो बेटा, रिस्पॉन्ड करो जल्दी से, शाबाश। मैं फिर से रिपीट कर दूं, दोपहर एक बजे और रात को नौ बजे डेली आपके टॉप फाइव थाउजेंड एमसीक्यू का प्रैक्टिस session मैंने स्टार्ट कर दिया है। सारे बच्चों को उस प्रैक्टिस session में आना है, ठीक है ना। आज भी एक बजे का टाइम है और रात को नौ बजे का। कल हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, आज भी एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे, तो ये टाइमिंग आपको मिस नहीं करनी है। चलिए अब आते हैं प्लियोट्रॉपी। पॉलीजेनिक Inheritance का उल्टा कर दो, आसान है बिल्कुल। पॉलीजेनिक में क्या हो रहा है, बहुत सारे जीन्स एक करेक्टर को रेगुलेट कर रहे हैं, many genes regulating one character. इसको यूं समझिए, just a minute, let me pick up a page. हाँ जी, अब यहां आइए जरा। Many genes regulating one characters, एक कंडीशन तो ये है। दूसरी कंडीशन क्या है बेटा? Single gene regulating many characters. तो बहुत सारे जीन एक करेक्टर को रेगुलेट करते हैं, तो कंडीशन क्या हो गई, इसको क्या कहा हमने अभी थोड़ी देर पहले, पॉलीजेनिक Inheritance. और सिंगल जीन बहुत सारे कैरेक्टर्स को अगर रेगुलेट करता हो, then this condition is known as pleiotropy.
दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया आप लोगों को? इनमें अक्सर कंफ्यूजन होता है, पॉलीजेनिक Inheritance और प्लियोट्रॉपी में आपको अक्सर कंफ्यूजन होता है, तो इसको थोड़ा अच्छे से समझना ज़रूरी है कि कैटेगोरिकल डिफरेंसेस इनमें एक्चुअली क्या-क्या है। तो मेरे ख्याल से मैंने एक्सप्लेन कर दिया है अच्छे से और परेशानी की बात नहीं है। बोलो ज़रा, बोलो बोलो बोलो, जल्दी से बोलो। बहुत सारे जीन एक करेक्टर को कंट्रोल करेंगे, पॉलीजेनिक Inheritance. एग्जाम्पल क्या है इसका, क्या बताया एग्जाम्पल अभी थोड़ी देर पहले आपको? स्किन कलर अभी डिस्कस किया था, और ये आपका प्लियोट्रॉपी है। Single gene exhibit multiple phenotypic expression, such a gene is known as pleiotropic gene. एक ही जीन से बहुत सारे, यूजुअली हम पढ़ते हैं कैपिटल टी जो है वो केवल हाइट को रिप्रेजेंट करने वाला है। अब अगर आपका कैपिटल टी हाइट के साथ साथ में फ्लावर का कलर, पॉड का शेप और सीड के शेप को भी रेगुलेट कर रहा होता अगर, then this condition would have been known as pleiotropy. इस जीन को हम क्या कह रहे होते, प्लियोट्रॉपिक जीन। इसी तरीके से पौधे की लंबाई को लेकर के कैपिटल टी रिस्पॉन्सिबल है। अगर पौधे की लंबाई को कैपिटल टी के साथ कैपिटल आर भी अफेक्ट कर रहा होता, then it would have been known as polygenic inheritance. मेरे ख्याल से अब बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। इन दोनों में डिफरेंस करना जरूरी है आप लोगों के लिए। जब तक इनमें आप प्रॉपरली डिफरेंस नहीं करेंगे तब तक आपको आगे की चीजें समझ में नहीं आएंगी। चलिए, so in most cases the mechanism of pleiotropy is the effect of a gene on metabolic pathway which contribute toward different phenotypes. For example, starch synthesis in pea, sickle cell anemia, phenylketonuria, ये तीनों एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, कैटेगोरिकली इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं सारे के सारे। In phenylketonuria and sickle cell anemia, the mutant gene has many pleiotropic effects. अब फिनाइल कीटोयूरिया में केवल फिनाइल कीटोयूरिया ही नहीं होता, जिस जीन की वजह से पीकेयू यानी फिनाइल कीटोयूरिया होता है उसी की वजह से मेंटल रिटार्डेशन भी होता है, हेयर लॉस भी होता है और स्किन में पिगमेंटेशन भी होता है। अब देखो एक ही जीन है, इसी जीन की वजह से पीकेयू यानी फिनाइल कीटोयूरिया भी हुआ, इसी की वजह से हेयर लॉस भी हुआ, इसी की वजह से स्किन का पिगमेंटेशन भी हुआ और इसी की वजह से मेंटल रिटार्डनेस भी आई। तो एक अकेले जीन ने चार या चार से ज्यादा और भी करेक्टर्स हो सकते हैं, उनको रेगुलेट किया। This condition is known as pleiotropy. बात समझ में आ गई है कि नहीं बेटा अच्छे से?
मेरे ख्याल से क्लियर है। एक बार वापस से बता दूं आप लोगों को, दोपहर एक बजे और रात को नौ बजे मैंने प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट किए हुए हैं, जहां हम टॉप फाइव थाउजेंड एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। कल भी ये दोनों क्लासेस हुई थी, आज भी ये दोनों क्लासेस होंगी। आपको एसेंशियली सारी क्लासेस में प्रेजेंट होना है, जिससे कि आपके एमसीक्यूज की प्रैक्टिस साइमल्टेनियसली चलती रहे, है ना, उसमें किसी भी तरीके की कोई मिसिंग ना आए। और पिछले कुछ दिनों से थोड़ी सी डिसकंटिन्यूटी रही because I was suffering from Covid, I was detected Covid positive, तो मैं थोड़ा फेवरिश था और इस कंडीशन में नहीं था कि मैं आपकी क्लासेस ले पाता, तो इस वजह से तीन चार दिन का गैप आया। I was almost on, uh, completely on bed rest. अभी थोड़ा सा ठीक है मामला, तो मैं क्लास लेने की पोजीशन में हूँ। हालांकि अभी पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट रिकवरी तो नहीं हुई है, but still I am in a position to take classes and to interact with you. तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को ध्यान रखनी है, ख़ास तौर से इन्वॉल्वमेंट पूरा का पूरा चाहिए आप लोगों का। क्लासेस मिस मत कीजिए, क्योंकि अभी मैं क्लासेस मिस नहीं करने वाला हूँ। मैंने संडेज को भी सेशंस लगा रखे हैं, जो दो चार दिन के हमारे क्लासेस मिस हुए हैं उनको कवर अप करने के लिए इस संडे को भी लगा रखा है, अगले संडे को भी क्लास लगा रखा है, और थोड़ा सा ड्यूरेशन भी उनको हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे, है ना, थोड़ा और इंक्रीज कर देंगे ड्यूरेशन, जिससे कम से कम आपका जो पोर्शन मिसिंग हो गई है उस मिसिंग पोर्शन को कवर अप किया जा सके। तो I am putting efforts from my side कि जो थोड़ा बहुत तीन चार दिन की वजह से जो लॉस हुआ है आपका, उसको मंथ एंड तक हम लोग एनी how cover कर सकें। तो ये, अ, एमसीक्यू सीरीज जो है इसकी ये, ये मिस नहीं होनी चाहिए। ये जो सबसे खास बात है वो ये है, इंपॉर्टेंट बात है वो ये है। इसमें आप सारे के सारे बच्चों को ध्यान रखना है इस चीज़ का। ये हो गया आपका प्लियोट्रॉपी। प्लियोट्रॉपी के एग्जाम्पल मैंने बता दिए हैं आपको सारे के सारे, ठीक है। अब principle of inheritance and variation के अंदर अगला टॉपिक आ जाता है हमारा chromosomal theory of the inheritance, ठीक है। यहां तक आईज कलर किस पर डिपेंड करता है, जो भी करेक्टर होगा, ये याद रखो अच्छे से, आपकी बॉडी में कोई भी करेक्टर है, केवल आई के कलर की बात नहीं है। स्किन का कलर ले लीजिए, आई का कलर ले लीजिए, हेयर्स का कलर ले लीजिए, हाइट ले लीजिए, बॉडी वेट ले लीजिए, किसी भी टाइप का करेक्टर ले लीजिए, this is ultimately dependent on genes. सारा का सारा मामला तो जीन्स पर ही डिपेंडेंट है ना। जो जेनेटिक कॉम्बिनेशन होगा उस हिसाब से फिनोटिपिक एक्सप्रेशन आएगा, as simple as that. Muskan, <coughs> समझ में आ रही है बात? तो every single factor is dependent on a specific और पर्टिकुलर जीन। अब आगे हम आएंगे, अगला जो टॉपिक हमारा आएगा that is chromosomal theory of the inheritance. Inheritance का क्रोमोसोमल कंसेप्ट, इसमें हम क्रोमोसोम्स के बारे में पढ़ेंगे कि एग्जैक्टली क्रोमोसोम का मेकअप किस तरीके का होता है, डीएनए किस तरीके से बनता है, आ, होमोलोगस क्रोमोसोम का क्या मतलब है, सॉरी होमोजाइगस या हेटेरोजाइगस कंडीशन का क्या मतलब है, सिस्टर नॉन सिस्टर क्रोमेटिड का क्या मतलब है, मतलब क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर हम लोग इसके अंदर डिस्कस करेंगे और इससे रिलेटेड बाकी सारी की सारी चीज़ें पढ़ेंगे। आज जो हमने पढ़ा है वो सारा अच्छे से आपको समझ में आ गया या नहीं, एक बार इसका जवाब दीजिए। और आज जो पढ़ा है उसमें किसी भी तरह का कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लीजिए। 9 बजे रोज़ाना सुबह ये क्लास रहे-, रहेगी आपकी, अब कंटिन्यूएशन में चलेगी, संडेज को भी चलेगी, एक बात तो ये। और दूसरा दोपहर 1 बजे और रात को 9 बजे आपकी रोज़ाना क्लास हुआ करेगी, उसको भी आपको मिस नहीं करना है, ठीक है ना। तो अभी के लिए इतना ही, that is all for today. और अब कल मुलाकात होगी हमारी 9 बजे। आपका दिन शुभ हो, आपका दिन मंगलमय हो। Tata, bye bye, God bless you all.